को इस वीडियो में मैं देखानेवल आप लोग को पूरा टैंक से लेकर पूरा बिल्डिंग कि मा वाटर सप्लाइ जैसलिके हमारा वाटर टैंक, पंप, फिल्टर , हीटर, शर्कुलेशन पम्प यह सब लेकर पूरा डीटेल में वाटर सप्लाई का जो पूरा हम एक प्लम्बिंग का वाटर सप्लाई का बारे में जब समझेंगे तो पूरा जो बिल्डिंग में जो आएगा पूरा वाटर सप्लाई यह पूरा का बारे में हम समझने बाले हैं पंप से लेकर बिल्डिंग तक वासबेशन डबलू सी तक पूरा सेक्शन में हम समझने वाले हैं एस्टेप बाइस्टेप समझेंगे किस तरह से यह वाटर सप्लाई हम लगाते हैं बिल्डिंग में होट वाटर रिटान भी है इसमें अब देख सकते हैं कि चलिए पहले हम समझते हैं कि वाटर पांप से यह हमारा टेंग गेटमाल लगेगा है यह समझते हैं पानी झाशों के लिए आ पानी तो अगर चीलर रहेगा तो आपका पानी गरम ने होगा हमेशाथ ठंडा रहेगा पानी के लिए अच्छा होता है अब समझते हैं एक पंप सेट कि यह हमारा पंप यह जो दो सेम्बूल दिखा रहा है यह दोनोों यह हमारा पंप में क्या-क्या लगता है हम लोग को समझना यह बहुत जरूरी है प्लमबर को अगर आप से कोई पूछ दे कि पंप सेट में क्या-क्या लगाना है तो आप इस तरह से एक्स्प्रेंट कर सकते हैं यह हमारा जो सेंबल दिखा है आई भी इसुडेटिंग वल्ब जो हम पंप में लगाते है गेट वल्ब यह गेट वल्ब है उसका बाद यह हमारा हम से एस्टएनर लाएगा यस्टि लिखावाए इस तैनर हमारा और मैं आपने परेटों को पूरा देटेल्स में दिखाता हूंगं हाँ आभी देखिँ पंप में क्या लाएगा यहाँ पे इस टैनर गेटिवाल का बाद-फटेनर का बाद पी-जी प्रेशिण गेज, प्रेशर गेज का बाद यूप फॉलेक्सिबल जो हमारा कभी भी फैप में अगर वाइब्रेसिंशन आता है तो हमारा पैप में पैप को भाइबरेट नहीं करेगा इसल्वे फ्लेक्सिबल लगाया जाता है दोनों तरफ ये दो पंप है तो यहां पर भी रहेगा यह दोनों पंप का बाद फिर पंप का यह पंप का सेक्षन हो गया अब इसका पंप का डिस्चारज में भी आपको को यह अपसी फ्लेक्सिवल पी जी प्रेशर गेज एन रवी नोन रिटर्न भल्ब आई भी गेट वल्ब यह लगाने के बाद यह पूरा आपका पंप सेट कंप्लीट हो जाएगा उसका बाद क्या होगा पंप से जो टैंक से पानी लिया पंप में आया पंप से आने के बाद शीधा आपको फील्टर में जायेगा अजयांसे अब देख सकती है हमरा हिट्र हुद्र है फि NHC technology हैक फिल्टर में एक हमारा इसलेटिंग वाल लगे गा और उपर भी असलेटिंग भल्ब लाएग यह बाइपस दिया हुए हैंós फिलटर का बाई पास अगर समझे काराब ह या कुछ है तो उस टाम या बाइपास से काम चला सकते हैं यह दोनों बंद करके यह एडिशनल बाइपास आप लगा भी सकते हैं नहीं भी लगाना है तो नहीं भी लगाईए यहाँ पर भी आपको गेट वाल दिया है दोनों और बीच में एनर भी का सेंबूल है यहां से पानी आएगा filter में और filter से होके पानी आएगा हमारा electric water heater ये हमारा electric water heater है electric water heater में क्या लाएगा IV isoulating valve NRV non return valve एक gate valve लगेगा और एक हमारा Cantonese bubbles लेगागा इसका बाद हम रहा heater में पाननी जाएगा और heater से पानी होके फिर दुबारा हमारा क्या होगा heater से heater का section होगा heater का discharge यह heater से फिर आप यह building के लिए साइगा इसका discharge में जो heat का है इसका जो discharge में दिया हुआ यह llegar मि गेटवल दिया हुआ . produced इन्सुलेटिंग भल्प जिसको हम गेट वाल भी बोलते हैं इन्सुलेटिंग भल्प भी बोलते हैं और यह हमारा एन्र भी नॉनिटर्म भल्प यह हमारा आभी इसुलेटिंग भल्प यह दोनों दिया हुआ है तो इसमें आपका यह जो है जो हमारा यह लाइन है रहा हीटर में हिट होके पानी जाएगा यह बिल्डिंग के लिए जाएगा यह एरो दिखार आपको यह एरो और यह लाइन हमारा हीटर में और दुबारा आएगा जो ृ dependent नuit हे यहीतर से जा रहा है यह हमगारा रिटर अररा है हीटर मेरा रहा है यह सर्कूलेशन पाम के लिए होड़ी यहाँ पर एक सर्कूलेशन पॉर जो फिर किसे तरह से दो मैं करता रहा है यहां से आपका जो यहां से फिल्टर होने का बाद एक line हमारा हीटर में दिया और हैकलेजी सीधा है Fighting के लिए है को डौंड लैंट है बीलिदिंग के लिए हैक में सीधा है कि वासे बिशनट E weapon यह वहां के लिए पान जाएगा इस पानी ओकर और यह तो हमारा यह हीटर से होके भी पूरा बिल्डिंग के लिए जाएगा यह हमरा हीटर का आप लेट है यह होके पूरा हम्रा बिल्डिंग और यह जो हमारा है हीटर का यह हमारा सर्कुलेशन लाइन है Circulation Line is कहां तक है ? मिल्ड क्या है ? यहाँ से Circulation Line नीचे वास्वेशन के लिए गी ले इंगए यहाँ पिन्हीं आए है यहाँ पिने होटल शिर्फ आया है Circulation Line यहां से रिटन हो गया है उपर चॉपर से ? और यहां से रिटन होने का बाद सर्कुलेशन लाइन बीवी बॉल्भब लगाने का बाद गेट वाल दिया है इस टेनर दिया है प्रेशर गेज रहेगा फ्लेक्सिवल रहेगा और यह हमारा सर्कुलेशन पंप है दो पिस यह दोनों सर्कुलेशन पंप है यह हमारा पानी को ह कर दो अगर पानी होड़ता है तो हमेशा यां सब्सक्राइब होता रहाएं यहां तक तो यह आपको जल्दी गरम पानी तो पानी आपको लेट लिए इसलिए शल्कुलेशन और लगा जाता है हीटर में भी एक आइभी है और एक इन अरबी है ये गरम पानी यहां से जाएगा और गरम पानी को फिर यहां से connection दिया इसका बार फिर होके पानी हिटर के लिए फिल करेगा तो इस तरह से आप पूरा पम्पेट लगा सकते हैं और पॉंप से लगाने के बाद या आपका मैं विल्डिंग के लिए कं अब कर सकते हैं टैंक, पंप, फिल्टर, वाटर हिटर, सर्कुलेशन पंप, उसका बात बिल्डिंग के लिए गया, अब बिल्डिंग के लिए आप देख सकते हैं कैसे, वास्ट बेशन हे यह हमारा डबलू सी है, तो साबर डबलू सी वास्पेशन, डिश वासर जो बरतंद होने वाला था यस पी पेंट्री सिंक इस तरह से आपको बिल्डिंग में पानी आएगा यह वाटर सप्लाइग का कंप्लीट ड्रोइंग है आप इस तरह से लगाएंगे वाटर सप्लाइग तो आपको कोई भी प्रोब्लम नहीं आएगा इसी तरह से अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर दिजी और सब्सक्राइब कर दिजी चैनल को और इसी तरह प्लमिंग से लेटेड आप आप लोग लिए वीडियो देखने के लिए धन्यबाद मिलेंगे किसी और वीडियो में और यह हमारा पूरा तीन लाइन होट को सर्कूलेशन है और बीडिंग में जो दिया है यहां से आपको जो हाई लेबल में हाई लेबल से ही आपको रिटन लाइन रिटन हो गिया है सर्कूलेशन से हीटर के लिए